हेलो प्यारे बच्चों, डाउटनट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अमित वर्मा और अब हम शुरू करने जा रहे हैं अपना पहला अध्याय संख्या पद्धति, यानी कि नंबर सिस्टम। चलिए प्यारे बच्चों, देखते हैं कि इस अध्याय की प्रगति कैसे होगी। तो बच्चों, इस अध्याय में हमें सबसे पहले पढ़ना है संख्या पद्धति का एक परिचय, यानी कि अपनी संख्याओं की हमें जानकारी लेनी है। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे दो परिमेय संख्याओं के बीच में n परिमेय संख्या ज्ञात करना। इसके बाद बच्चों हम लोग पढ़ेंगे अपरिमेय संख्याओं के बारे में। फिर इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे संख्या रेखा पर अपरिमेय संख्या का निरूपण। और इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे वास्तविक संख्या रेखा और वास्तविक जो संख्याएँ हैं और उनके दशमलव प्रसार। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे उत्तरोत्तर आवर्धन पराक्रम उपयोग के द्वारा वास्तविक संख्याओं के निरूपण को देखेंगे, ठीक है। और उसके बाद वास्तविक संख्याओं पर संक्रियाएँ, और सबसे लास्ट टॉपिक होगा हमारा वास्तविक संख्याओं के लिए घातांक के नियम। चलिए प्यारे बच्चों, तो आगे बढ़ते हैं और क्लास की शुरुआत करते हैं, लेक्चर देखते हैं कि भाई आज की क्लास में हम लोग क्या सीखने जा रहे हैं। तो आज हम पढ़ने वाले हैं बेटा एक तो संख्या पद्धति, यानी कि नंबर सिस्टम क्या है, कौन कौन सी संख्याएँ होती हैं। उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे दो परिमेय संख्याओं के बीच में n परिमेय संख्याएँ ज्ञात करना, और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे महत्वपूर्ण प्रश्न, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसी से रिलेटेड, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं बच्चों कि हमारे पास कौन कौन सी संख्याएँ मौजूद हैं, अवेलेबल हैं, जो हमारे पास हैं। अगर बात की जाए अपनी संख्याओं की जानकारी की, तो बच्चों सबसे पहले आती है प्राकृत संख्याएँ, या जिसको हम प्राकृतिक संख्याएँ भी कहते हैं। ये वो संख्याएँ होती हैं बच्चों जो गिनती गिनने के प्रयोग में लाई जाती हैं। आप जानते हैं गिनती गिनने के प्रयोग में कैसे गिनती हम लोग कहाँ से शुरू करते हैं, एक से शुरू करते हैं। तो एक हो गया, दो हो गया, तीन हो गया, चार हो गया, पांच हो गया, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह। कभी भी गिनती जो हम गिनना शुरू करते हैं वो जीरो से नहीं करते, हमेशा कहाँ से करते हैं, एक से। जैसे मैं आपको कुछ एग्जांपल देता हूँ, मैं मान लो मैं आपसे ये पूछता हूँ कि भाई आप जिस मोहल्ले में या जिस शहर में रहते हैं उस शहर में कितने पेड़ हैं, तो आप गिनती कहाँ से शुरू करोगे? अगर आपको एक भी पेड़ दिख गया अपने घर के ही आसपास मान लो दिख गया, तो आप उसको एक बोलोगे, फिर दूसरा दिखेगा दो बोलोगे, तीसरा दिखेगा तीन। तो आपने शुरुआत कहाँ से की, एक से की। ऐसा तो नहीं है कि आप जीरो से शुरुआत करते हो, गिनती कहाँ से शुरू करते हो आप, एक से। तो बेटा आपने शुरुआत की एक से, तो इसको हम बोलेंगे कि एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, दस, चलते जाएंगे चलते जाएंगे चलते जाएंगे, कहां तक, अनगिनत रूप से चलते जाएंगे। तो इसको हम कहते हैं बच्चों प्राकृत संख्याएं। क्यों इनको प्राकृतिक संख्याएं नाम दिया गया? क्योंकि ये हमारी जो प्रकृति में चीजें हैं उनको गिनने के काम में आती हैं, जो नेचर में हमारी चीजें हैं उनको गिनने के काम में आती हैं, इसलिए इसे हम प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं, ठीक है। तो बेटा जी देखते हैं कि क्या है बच्चों, प्राकृतिक संख्याओं को हम इंग्लिश में नेचुरल नंबर्स कहते हैं।
क्या कहते हैं बच्चों? नेचुरल नंबर्स। अब क्या है, जैसे हमारे पास है बेटा जी, आप देख सकते हैं कौन कौन सी संख्याएँ हैं। भाई संख्याएँ कहाँ से शुरू होती है? एक से, एक, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, तीन के बाद चार, चार के बाद पांच, पांच के बाद छह, छह के बाद सात, सात के बाद आठ, आठ के बाद नौ, और इस तरीके से ये चलती जाती हैं। कहां तक? अनगिनत रूप से चलती जाती हैं। ठीक है, तो ये है वो सारी संख्याएं बच्चों जिनको हम कहते हैं प्राकृतिक संख्याएं। अब जब जीरो की खोज हुई तो जीरो आ गया और हमें नौ के बाद की संख्याओं को लिखने की जरूरत पड़ी। तो हमने ये देखा कि भाई कौन सी संख्या है जब तब तब जीरो थी, थी नहीं पहले, अब जीरो आ गई, क्योंकि गिनती जीरो से तो शुरू नहीं हो सकती, तो हम जीरो को इस संख्या समूह में तो नहीं रख सकते। तो फिर ये सोचा गया कि क्या कोई और समूह बन सकता है, क्या कुछ और तरीका हो सकता है कि हम जीरो को यहां पर रख दें? नहीं। तो हमने क्या किया, हमने कहा कि भाई हम एक अलग संख्या समूह बनाएंगे और उसको हम नाम देंगे पूर्ण संख्याएं। पूर्ण संख्याएं वो संख्याएं होती हैं बच्चों कि अगर हम प्राकृतिक संख्याओं के समूह में जीरो को भी मिला दें तो भैया कौन सी संख्याएं आ जाएंगी? प्राकृत पूर्ण संख्याएं आ जाएंगी। अब आपकी संख्याएं पूरी हो जाएंगी। तो कहने का मतलब ये है कि आपके पास जीरो और आपने मिला दिया किन संख्याओं में? प्राकृतिक संख्याओं में। ठीक है, आठ, नौ, दस, और ये इस तरीके से चलती जाएंगी। कहां तक? अनंत तक, अनगिनत रूप से चलती जाएंगी। तो इनको हम प्रदर्शित करते हैं बच्चों कैपिटल एन से, याद रखिएगा, और इनको हम प्रदर्शित करते हैं कैपिटल डब्ल्यू से। पूर्ण संख्याओं को हम अंग्रेजी में कहते हैं होल नंबर्स। पूर्ण संख्याओं को हम क्या कहते हैं बच्चों? होल नंबर्स कहते हैं। ठीक है, इसके बाद बच्चों बढ़ते हैं आगे और बात करते हैं कि अगली हमारे पास कौन सी संख्याएं हैं। तो इसके बाद जो हमारे पास अगली संख्याएं हैं वो है प्राकृतिक संख्याएं हो गई, पूर्ण संख्याएं हो गई। अब इसके बाद आएगा बच्चों पूर्णांक, क्योंकि हमें जरूरत पड़ी ऋणात्मक संख्याओं को दर्शाने की। तो जब हमें ऋणात्मक संख्याओं को बताना पड़ा, जैसे मैं मान लूं कि भाई शिमला का तापमान कितना है, तो आप कहोगे सर शिमला का तापमान तो बहुत ठंड पड़ रही है, वहां पे जो तापमान है वो तो माइनस में पहुंच गया है, तो माइनस में पहुंच गया यानी ऋणात्मक हो गया है। तो जो ऋणात्मक संख्याएं थी उनको भी तो हमें किसी समूह में रखना पड़ेगा। अब उन्हें हम कहां रखें? तो हमने क्या किया, जो पूर्ण संख्याएं थी इनके साथ में हमने ऋणात्मक संख्याओं को रखा और उसको हमने एक अलग नाम दे दिया। तो क्या था बेटा, देखो हमारे पास पूर्ण संख्याएं थी जीरो, जीरो के बाद एक, एक के बाद दो, दो के बाद तीन, चार, पांच, छह, और इस तरीके से ये चलती जा रही थी संख्याएं।
ये सारी हमारे पास संख्याएँ थी, पूर्ण संख्याएँ। अब मैंने क्या किया, इसमें ऋणात्मक संख्याओं को मिलाया। ऋणात्मक संख्याएँ कौन सी? माइनस का एक, माइनस के दो, माइनस के तीन, माइनस के चार, माइनस के पाँच, है ना? और इस तरीके से ये भी चलती जा रही हैं बाईं तरफ़, अनंत रूप से, ठीक है? तो इनको हमने कहा कि ये क्या है बच्चों? ये आई है, यानी कि ये इंटीजर्स है, यानी कि ये पूर्णांक है। इनको अंग्रेज़ी में कहा जाता है इंटीजर्स, यानी कि पूर्णांक। बहुत अच्छी बात है। अब देखो बेटा, हमारे पास ये सारी संख्याएँ उपस्थित है, मौजूद हैं। इसके बाद जब हमें किसी संख्या के हिस्से को बताना पड़ा, जब हमें किसी संख्या या किसी भी चीज़ के भाग को बताना पड़ा, तो हमारे पास कौन सी संख्याएँ आई? तब हमारे पास भिन्न संख्याएँ आई। भिन्न संख्याएँ कौन सी होती हैं? भिन्न संख्याएँ वो संख्याएँ होती हैं जब भी हमें किसी वस्तु के या किसी भी चीज़ का कोई हिस्सा बताना होता है, कोई भाग बताना होता है, तब हम बात करते हैं भिन्न संख्याओं की। और भिन्न संख्याएँ किस रूप में होती हैं? अंश बटे हर के रूप में होती हैं। बेटा, भिन्न संख्याएँ जो होती हैं वो अंश बटे में हर के रूप में होती हैं। ठीक है, जैसे मान लो कि मेरे पास एक रोटी है और एक रोटी मेरा भाई भी है, मुझे अब उस भाई को भी खिलानी है, मुझे भी खानी है, तो मैंने क्या किया, उस एक रोटी के दो हिस्से कर लिए। अब अगर मैं ये पूछूँ कि भाई मेरे भाई ने कितना हिस्सा खाया, मैंने कितना हिस्सा खाया, तो आप क्या कहोगे? आप ये कहोगे क्योंकि हमने क्या किया, हमने एक रोटी के, मैंने क्या किया, एक रोटी के दो हिस्से कर लिए, तो इसका मतलब दो में से एक हिस्सा मेरे भाई ने खाया है और दो में से एक हिस्सा मैंने खाया है। तो यही बात है कि बच्चों की जब हिस्सा बताना होता है तो हम भिन्न संख्याओं का प्रयोग करते हैं, अंश बटे हर के रूप में होती हैं। ठीक है, अब ये ज़रूरी नहीं है एक बटे दो, तीन बटे दो भी हो सकता है, ठीक है, और आपका जो है वो चार बटे पाँच भी है। इस तरीके से ये सब क्या है, ये सब प्यारे बच्चों भिन्न संख्याएँ हैं। जैसे नौ बटे आठ है, ये सब क्या है, ये सब प्यारे बच्चों भिन्न संख्याएँ हैं। और एक बात आप हमेशा याद रखेंगे कि भिन्न कभी भी ऋणात्मक नहीं होगी, क्योंकि किसी भी वस्तु का, किसी भी चीज़ का हिस्सा जो है वो कभी ऋणात्मक नहीं हो सकता। ठीक है, कि कोई भी वस्तु है, कोई भी चीज़ है, तो उसका हिस्सा ऋणात्मक नहीं हो सकता, इसलिए ठीक है, यहाँ तक सबको बात समझ में आ गई है? कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं बच्चों। आई होप कि आप सभी को यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अब अगर मैं आपसे ये पूछता हूँ जरा बच्चों ध्यान से सुनना जो मैं बोल रहा हूँ। मैं कह रहा हूँ, क्या सभी प्राकृतिक संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ होती हैं? बताओ बच्चों, क्या सभी प्राकृतिक संख्याएँ पूर्ण संख्याएँ होती हैं? तो इसका जवाब होगा हाँ होती हैं। क्यों? क्योंकि आप ये देख सकते हैं बेटा, यहाँ ध्यान दीजिए जरा, कहाँ ध्यान दीजिए, ये देखिए, ये जो यहाँ से संख्याएँ आपकी शुरू हो रही है, ये वाली, ये सारी संख्याएँ कौन सी हैं? ये जो यहाँ तक ये सारी संख्याएँ जा रही हैं बच्चों, ये सारी संख्याएँ तो प्राकृतिक संख्याएँ हैं। तो हम कह सकते हैं कि भाई जितनी भी प्राकृतिक संख्याएँ हैं वो सारी की सारी पूर्ण संख्याएँ होती हैं, लेकिन इसका उल्टा सही नहीं है। इसका उल्टा सही नहीं है। इसका उल्टा क्या होगा कि क्या जितनी भी प्राकृतिक संख्याएँ हैं, है ना, क्या जितनी भी पूर्ण संख्याएँ हैं, क्या वो प्राकृतिक संख्याएँ होती हैं? मतलब जितनी भी पूर्ण संख्याएँ हैं, क्या वो प्राकृतिक संख्याएँ होती हैं? तो नहीं होता ऐसा। क्यों भैया? जीरो देखो ना, जीरो पूर्ण संख्या है, पर जीरो बेटा प्राकृतिक संख्या तो नहीं है। आप देखो क्या जीरो जो है प्राकृतिक संख्याओं के समूह में आ रहा है? नहीं आ रहा। तो इसका मतलब जीरो जो है पूर्ण संख्या है, लेकिन प्राकृतिक संख्या नहीं है। कई बार यह सवाल पूछ लिया जाता है। इसके बाद अगर मैं आपसे ये कहता हूँ, क्या जितनी भी पूर्ण संख्याएँ हैं क्या वो पूर्णांक होते हैं? ध्यान से सुनो, क्या जितनी भी पूर्ण संख्याएँ हैं क्या वो पूर्णांक होते हैं? तो इसका जवाब क्या होगा? तो इसका जवाब होगा बेटा हाँ होती हैं। क्यों? क्योंकि आप देखो, ये जितनी भी पूर्ण संख्याएँ हैं ये किसमें आ रही हैं? पूर्णांक वाले समूह में आ रही हैं। ये देखो, ये आ रही, आ रही है कि नहीं आ रही है? तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ कि जितनी भी पूर्ण संख्याएँ हैं वो पूर्णांक होती हैं। लेकिन इसका फिर से वही बात कि इसका उल्टा सही नहीं है। अब अगर मैं ये पूछूँ आपसे कि क्या जितने भी पूर्णांक हैं क्या वो पूर्ण संख्याएँ होती हैं? ऐसा नहीं होता, क्योंकि बेटा इसमें तो ऋणात्मक संख्याएँ भी आ रही हैं, लेकिन ऋणात्मक संख्याएँ इस समूह में तो नहीं है। तो इसका मतलब जितनी भी पूर्णांक हैं वो पूर्ण संख्याएँ नहीं होती। अब इसके बाद बच्चों ध्यान से देखिए, जो कुछ एक आध जो जरूरी जरूरी सवाल पूछ लिए जाते हैं, मैं अब आपको वो बता देता हूं। कई बार आपसे पूछा जाता है कि बताओ पूर्णांक के क्या-क्या प्रकार हैं। अगर आपसे ये पूछा जाता है पूर्णांक के क्या-क्या प्रकार होते हैं, तो बेटा पूर्णांक के प्रकार होते हैं, देखो ए, अगर हम जीरो के बच्चों दाईं तरफ चलते हैं तो हमें सारे के सारे धनात्मक पूर्णांक मिलते हैं।
अगर हम ज़ीरो के दाईं तरफ़ चलते हैं तो हमें सारे के सारे कौन से पूर्णांक मिलते हैं? धनात्मक पूर्णांक मिलते हैं। और अगर हम ज़ीरो के बाईं तरफ़ चलते हैं, यानी कि लेफ़्ट साइड में अगर हम चलते हैं बेटा, कहाँ से? ज़ीरो के अगर बाईं तरफ़ चलते हैं तो हमें सारी की सारी ऋणात्मक संख्याएँ मिलती हैं। तो इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे? इसको हम बोलेंगे ऋणात्मक पूर्णांक। क्या बोलेंगे बच्चों? ये जो सारी की सारी हैं, ये आपकी ऋणात्मक पूर्णांक है। अब रह गई बात ज़ीरो की, कि ज़ीरो जो है वो क्या होगा? ज़ीरो धनात्मक होगा या ऋणात्मक होगा? तो भैया ज़ीरो है बिल्कुल बीच में। ज़ीरो कहाँ पे बच्चों? बिल्कुल बीच में। जब हम ज़ीरो के दाईं तरफ़ जा रहे हैं, तब हमें धनात्मक पूर्णांक मिल रहे हैं। जब हम ज़ीरो के बाईं तरफ़ जा रहे हैं, तब हमें ऋणात्मक पूर्णांक मिल रहे हैं। लेकिन ज़ीरो तो बिल्कुल बीच में है तो ज़ीरो ना तो धनात्मक होगा और ना ही ये ऋणात्मक होगा। ये ध्यान आपको रखना है। जो आपका शून्य है, देखिए ध्यान से बच्चों, जो शून्य है ये ना तो धनात्मक है, शून्य ना तो धनात्मक है और और ना ही ऋणात्मक है। सबको समझ में आया? देखो बेटा, ज़ीरो जो है वो ना तो धनात्मक है और ना ही ऋणात्मक है। बहुत बार ये सवाल पूछा जाता है कि ज़ीरो जो है कैसा पूर्णांक है, तो आप कहेंगे कि ज़ीरो ना तो धनात्मक है ना ऋणात्मक है। <coughs> सॉरी, लेकिन ज़ीरो जो है बेटा वो पूर्णांक है, ये बात भी आपको याद रखनी है, क्योंकि ज़ीरो पूर्णांक के समूह में आ रही है। तो ज़ीरो पूर्णांक है, बट ना ये धनात्मक है ना ऋणात्मक है, बस आप इसको शून्य बोलेंगे। तो पूर्णांकों के तीन प्रकार होते हैं, तीन तरह के पूर्णांक होते हैं, तीन तरह के। एक होता है ऋणात्मक, दूसरा होता है शून्य और तीसरा होता है धनात्मक। तीन पूर्णांक होते हैं, तीन तरह के। अच्छा, इसके बाद बच्चों अगली बात यह आती है कि अगर आपसे ऐसे पूछा जाता है कि बताओ क्या आपका जो आ, पांच है, क्या पांच जो है प्राकृतिक संख्या है? हाँ है, क्योंकि देखो ये इसके अंदर आ रही है। अगर आपसे पूछा जाए कि भैया अब देखो बेटा, जब हम संख्या रेखा पर चलते हैं ना, संख्या रेखा के बारे में आप जानते हैं, संख्या रेखा क्या होती है? जो कहां से शुरू होती है भाई, बीच में वही जीरो होता है और दाईं तरफ चलते हैं तो धनात्मक, बाईं तरफ चलते हैं तो ऋणात्मक, तब जाके हमें संख्या रेखा मिलती है। खैर उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, अभी फिलहाल इतना बहुत है, ठीक है। यहां तक किसी को कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, ठीक है ना बच्चों? यहां तक तो कोई डाउट नहीं है किसी को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद बात करते हैं बच्चों, अब अगली जो हमारी संख्याएं हैं वो है परिमेय संख्याएं।
तो भाई जब हमारे पास भिन्न संख्याएँ थी तो परिमेय संख्याओं की क्या ज़रूरत पड़ी? तो बेटा परिमेय संख्याओं की ज़रूरत ये पड़ी, अब मान लो कि एक समुद्र तल था, ध्यान से सुनना, एक क्या है, समुद्र तल है इस तरीके से, और एक समुद्र तल से 700 मीटर की ऊंचाई पर, है ना, 700 मीटर की ऊंचाई पर एक हवाई जहाज़ उड़ रहा था। क्या उड़ रहा था? हवाई जहाज़, है ना। और इसी में, है ना, समुद्र तल के अंदर, यानी कि समुद्र के अंदर एक पनडुब्बी चल रही थी। तो एक जो पनडुब्बी चल रही थी समुद्र तल के अंदर, वो कितने मीटर नीचे जा रही थी? 300 मीटर नीचे चल रही थी। अब बेटा जो ऊपर वाली दूरी थी वो तो हमने दिखा दी कि भाई वो तो क्या है, वो तो धनात्मक में हमने लिख दी क्योंकि वो ऊपर की तरफ़ थी 700 मीटर। जो नीचे वाली दूरी थी बेटा उसको हमने ऋणात्मक में लिखा, यानी कि 300 मीटर। अब मान लो अगर मैं इस मीटर को किलोमीटर में बदलूं तो क्या होगा? किलोमीटर में बदलने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? 1000 से भाग देना पड़ेगा। तो मैंने क्या किया, 700 को भाग दे दिया 1000 से। अब ये किसमें बदल गया? किलोमीटर में। ऐसे ही इसको भी किलोमीटर में बदलेंगे तो माइनस का 300 बटे में 1000 किलोमीटर। अब क्या हुआ बच्चों, जरा ध्यान दो, देखो दो जीरो से दो जीरो कट गई, यहाँ पे भी दो जीरो से दो जीरो कट गई, ठीक है। तो ये कितना आया, ये यहाँ से आपके पास आ गया सात बटे में दस, और ये यहाँ से कितना आ गया आपका माइनस का तीन बटे में दस, ये आ गया। तो सवाल ये उठता है कि चलो सात बटे दस को तो हम भिन्न कह देंगे, है ना, सात बटे दस को तो हम भिन्न कह देंगे, पर ये जो माइनस का तीन बटे दस है इसको क्या बोले बताओ? जो ये माइनस का तीन बटे दस है इसको कौन सी संख्या बोले? इसको हम भिन्न तो नहीं कह सकते, क्योंकि मैंने अभी आपको क्या बताया कि भिन्न कभी भी ऋणात्मक नहीं होती। तो यहाँ से आवश्यकता पड़ी एक नई संख्याओं की, और जिसको क्या नाम दिया गया, जिसको नाम दिया गया बच्चों परिमेय संख्याएँ। अब बात करते हैं कि परिमेय संख्याएँ होती क्या हैं। तो बेटा परिमेय संख्याएँ वो संख्याएँ होती हैं जो कि P बटे Q के रूप में लिखी जा सकती, जो किस रूप में लिखी जाती हैं, P बटे Q के रूप में लिखी जा सकती हैं, और जिसमें क्या होता है बच्चों, Q जो है वो जीरो के बराबर नहीं होता। ये P बटे Q के रूप में लिखी जा सकती हैं और इसमें Q जीरो के बराबर नहीं होता, ये शर्त होती है। जैसे मान लो मैं एक शर्त लगा दूँ कि मान लो मेरा छोटा भाई है और वो ये कह रहा है कि आ, मेरे पास एक चॉकलेट है और वो मैं मेरे से चॉकलेट मांग रहा है, तो मैं कहता हूँ ठीक है मैं तुम्हें चॉकलेट तभी दूँगा जब तुम मुझे एक गिलास पानी ला के दोगे।
तो मैंने उसको क्या कर दिया, मैंने उसको एक शर्त लगा दी। अब जब वो मुझे पानी ला के देगा गिलास एक, है ना, तब मैं उसको चॉकलेट दूँगा। तो बस वही चीज है बेटा कि जब ये शर्त पूरी होंगी दोनों, जब ये दोनों शर्त पूरी होंगी तभी हम कहेंगे कि वो संख्या परिमेय संख्या है, वरना नहीं है। ठीक है, चलिए कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे हमारे पास है बच्चों तीन बटे चार, क्या तीन बटे चार परिमेय संख्या है? हाँ है। क्यों? क्योंकि ये पी बटे क्यू के रूप में है और इसका क्यू क्या है? इसका क्यू है बेटा चार, क्योंकि इसका क्यू क्या है? चार। चार तो कभी भी जीरो के बराबर नहीं होता, मतलब बात सही है, है ना। अब अगर मैं आपसे पूछूँ क्या पांच बटे जीरो एक परिमेय संख्या है? क्या पांच बटे जीरो एक परिमेय संख्या है? तो आपका जवाब क्या होगा? नहीं, ये परिमेय संख्या नहीं है। क्यों नहीं है बच्चों परिमेय संख्या? क्योंकि यहां पर आपका क्यू क्या हो गया भैया, यहां पर क्यू हो गया जीरो के बराबर, और जबकि शर्त क्या थी कि क्यू जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए। अगर क्यू ही जीरो के बराबर हो गया तो वो आपकी परिमेय संख्या नहीं होगी। ठीक है, अगर मैं आपसे पूछता हूं क्या बच्चों तीन दशमलव पांच एक परिमेय संख्या है, तो बेटा इसका जवाब ये होता है, सुन लो ध्यान से, कि परिमेय संख्या तब कही जाती है उन संख्याओं को या तो वो पहले से ही पी बटे क्यू के रूप में हो, है ना, वो पहले से ही किस रूप में हो, पी बटे क्यू के रूप में, जैसे ये थी तीन बटे चार, या हम उन्हें पी बटे क्यू के रूप में बदल सकते हो, किसी भी तरीके से उन्हें हम पी बटे क्यू के रूप में बदल सकते हो, तो वो भी क्या होंगी, परिमेय संख्या होंगी। अब यहां पर आपने देखा क्या तीन दशमलव पांच को हम इस पी बटे क्यू के रूप में बदल सकते हैं? तो इसका जवाब है हाँ, बदल सकते हैं। कैसे? देखो बच्चों, मैं यहां से क्या करूंगा, दशमलव हटा दूंगा, तो ये क्या हो जाएगा, पैंतीस हो जाएगा, और जब दशमलव हटाओगे तो बटे में जीरो आएगी, यानी कि ये क्या हो जाएगा, पैंतीस बटे दस, और पैंतीस बटे दस का मतलब क्या हुआ, पांच से काट दो, पांच सत्ते पैंतीस, पांच दूनी दस, यानी ये कितना आ गया, सात बटे दो आ गया। सात बटे दो कैसी संख्या, पी बटे क्यू के रूप में, और इसका क्यू जीरो नहीं है, इसका मतलब क्या है, ये परिमेय संख्या है। क्लियर? अब अगर मैं आपसे ये पूछूं क्या चार एक परिमेय संख्या है, तो आपका क्या जवाब होना, बताओ, क्या चार जो है वो एक परिमेय संख्या है? तो इसका जवाब ये होगा बेटा, देखो चार को हम लिख सकते हैं चार बटा एक लिख सकते हैं, चार को हम क्या लिख सकते हैं, चार, चार बटा एक लिख सकते हैं। तो इसका मतलब चार क्या हुई, एक परिमेय संख्या हुई, क्योंकि ये किस रूप में आ गई, पी बटे क्यू के रूप में आ गई। पहले नहीं थी पी बटे क्यू के रूप में, लेकिन इसको हमने बदल तो दिया ना पी बटे क्यू के रूप में, तो इसलिए ये भी क्या है, एक परिमेय संख्या है।
उसके बाद बच्चों, अगर मैं आपसे पूछता हूँ, क्या ज़ीरो जो है बेटा, क्या ज़ीरो एक परिमेय संख्या है? देखो, जो जो सवाल पूछे जा सकते हैं, मैं वो सब आपको करवा रहा हूँ। क्या ज़ीरो जो है वो एक परिमेय संख्या है? बताओ फटाफट। क्या ज़ीरो जो है वो एक परिमेय संख्या जिसमें बच्चों को ज़्यादातर कंफ्यूजन रहता है? और बहुत बार बच्चे डाउट पूछते हैं कि सर ये है, ये होगी कि नहीं होगी, इसीलिए मैं आपको पहले ही बता रहा हूँ। क्या ज़ीरो जो है वो एक परिमेय संख्या है? तो बेटा देखो, ज़ीरो को हम क्या लिख सकते हैं? ज़ीरो को हम लिख सकते हैं ज़ीरो बटा एक, या इसको हम लिख सकते हैं ज़ीरो बटे दो, या इसको हम लिख सकते हैं ज़ीरो बटे में माइनस के चार। क्योंकि बच्चों, आप ज़ीरो को किसी भी संख्या से भाग दो, ज़ीरो को छोड़कर। अगर आप ज़ीरो को दुनिया की किसी भी संख्या से भाग दो, केवल ज़ीरो को छोड़कर, तो क्या होगा बेटा? वो आपको आंसर तो ज़ीरो ही मिलेगा। तो चाहे मैं इसको एक से भाग दूँ, चाहे दो से भाग दूँ, चाहे माइनस चार से भाग दूँ, मुझे क्या मिलेगा? ज़ीरो ही मिलेगा। तो हालाँकि पहले ज़ीरो पी बटे क्यू के रूप में नहीं था, लेकिन हमने ज़ीरो को पी बटे क्यू के रूप में बदल तो दिया ना। ये जो ज़ीरो बटा एक है, ये क्या है? पी बटे क्यू रूप ही तो है। परिमेय संख्या कब होती है? जब पी बटे क्यू के रूप में हो और क्यू ज़ीरो ना हो। तो यहाँ पर क्यू है एक, यहाँ पर क्यू है दो और यहाँ पर क्यू है माइनस चार। ज़ीरो तो नहीं है ना। इसलिए बच्चों ज़ीरो भी क्या है? एक परिमेय संख्या है, याद रखना, ठीक है। ज़ीरो क्या है बच्चों? एक परिमेय संख्या है। परिमेय संख्याएँ हो गई। अब इसके बाद बच्चों बात आती है अपरिमेय संख्याओं की। कौन होती हैं परि अपरिमेय संख्याएँ? तो बेटा जो परिमेय संख्याएँ होती हैं इनको अंग्रेज़ी में कहा जाता है रेशनल नंबर्स। ये इंग्लिश में भी पता होना चाहिए आपको। इनको इंग्लिश में क्या कहा जाता है? रेशनल नंबर्स, ठीक है। और अपरिमेय संख्याएँ वो संख्याएँ होती हैं जिनको हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं बदल सकते। वो सभी संख्याएँ जिनको हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं बदल सकते या जो नहीं होती पी बटे क्यू के रूप में, वो बेटा अपरिमेय संख्याएँ होती हैं। जैसे बहुत सारी अपरिमेय संख्याएँ सबसे सुप्रसिद्ध अगर कही जाए तो वो है बेटा पाई। हाँ, पाई के बारे में सोचकर थोड़ा सा हमें अजीब सा लगता है कि सर पाई का मान तो हम लोग बाईस बटे सात लेते हैं, तो फिर ये क्यों नहीं है अपरिमेय संख्या? तो बेटा देखो, जो हम पाई का मान बाईस बटे सात लेते हैं ना, वो हम गणना करने के लिए लेते हैं ताकि कि हमारी कैलकुलेशन आसान बन जाए। वास्तव में अगर असलियत में अगर आप देखो तो पाई का मान बाईस बटे सात नहीं होता। पाई का मान होता है तीन दशमलव एक चार एक पांच नौ दो छह और चलता जाता है, चलता जाता है, चलता जाता है, पता नहीं कहां तक। अंकों की आवर्ती भी नहीं होती।
तो इसलिए बच्चों मैं आपको बता देता हूं, पाई का मान होता है तीन दशमलव एक चार एक पांच नौ दो छह और ये चलता जाता है, पता नहीं कहां तक बेटा, हमें नहीं पता। सुपर कंप्यूटर से भी करोड़ों अंकों तक इसका मान निकाला गया है, फिर भी आज तक कोई इसका बिल्कुल सटीक मान नहीं बता पाया है। दशमलव के बाद करोड़ों अंकों तक इसका मान निकाल लिया गया है सुपर कंप्यूटर से, लेकिन फिर भी पाई का मान आज तक कोई सटीक नहीं बता पाया है। तो जब हमें यही नहीं पता कि दशमलव के बाद ये कहां तक जा रहा है, है ना, और इसमें अंकों की आवर्ती भी नहीं होती, इसीलिए बच्चों पाई का, पाई जो है ना वो एक अपरिमेय संख्या है, परिमेय संख्या नहीं है, क्योंकि इसे हम पी बटे क्यू के रूप में नहीं बदल सकते। या जैसे हमारे पास कुछ संख्याएं होती हैं, वर्गमूल दो है, या हमारे पास संख्या है वर्गमूल तीन है, ये संख्याएं भी क्या होती हैं बच्चों, अपरिमेय संख्याएं होती हैं। ठीक है, इनके बारे में हम आगे भी पढ़ेंगे बढ़िया तरीके से। चलिए अब इसके बाद बच्चों आती हैं अगली जो संख्याएं हैं वो है वास्तविक संख्याएं। कौन सी संख्याओं को हम वास्तविक संख्याएं कहते हैं? तो बेटा वास्तविक संख्याएं वो संख्याएं होती हैं जो कि परिमेय और अपरिमेय संख्याओं को मिलाने से बनती हैं। मैं अगर क्या करूं, मैं अगर परिमेय संख्याएं ले लूं, है ना, जितनी भी परिमेय संख्याएं उनको ले लिया और जितनी भी अपरिमेय संख्याएं हैं उनको ले लिया, और दोनों को मैंने क्या कर दिया, मिला दिया। परिमेय और अपरिमेय दोनों संख्याओं को मैंने क्या कर दिया, मिला दिया, तो मुझे कौन सी संख्याएं मिलेंगी, वास्तविक संख्याओं का समूह मिल जाएगा, सिंपल। ठीक है, बस इसकी इतनी सी परिभाषा है। ठीक है, और बेटा अपरिमेय संख्याओं को हम कहते हैं इररेशनल नंबर्स, इररेशनल नंबर्स। ठीक है, और वास्तविक संख्याओं को हम कहते हैं रियल नंबर्स, है ना, रियल, वास्तविक का मतलब जो रियल, रियलिटी में जो है, रियल नंबर जो वास्तव में है, ठीक है, वो समझ में आया सबको यहां तक। तो ये सारा हमारा क्या है बच्चों, संख्या पद्धति है, ये हमारा पूरा का पूरा नंबर सिस्टम है। आ रही है बात समझ में? बताओ बच्चों, सारे बच्चों को इतनी बात समझ में आती है? और इसके बाद हम लोग अब पढ़ेंगे बच्चों दो परिमेय संख्याओं के बीच में n परिमेय संख्याएं ज्ञात करना। देखो बेटा, हमारे पास दो परिमेय संख्याएं हैं, ठीक है। अब जैसे मान लो हमारे पास एक परिमेय संख्या है ए बटे में बी और दूसरी हमारे पास परिमेय संख्या है सी बटे में डी। ये हमारे पास दो परिमेय संख्याएं हैं, तो इनके बीच में कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती हैं? पहले सवाल ये उठता है, एक होगी, दो होगी, तीन होगी, चार होगी, पांच होगी, छह होगी, सात होगी, आठ होगी, कितनी होगी? तो भैया इन दोनों के बीच में बच्चों अनगिनत परिमेय संख्याएं होती हैं।
ठीक है, जब आप इनके बीच में परिमेय संख्याएं निकालोगे तो अनगिनत परिमेय संख्याएं आएंगी, यानी कि अनंत परिमेय संख्याएं आएंगी। ठीक है, तो आपको याद रखना है इन दोनों संख्याओं के बीच में अनगिनत परिमेय संख्याएं हैं, अनगिनत, या जिसको आप क्या कह सकते हो, जिसको आप कह सकते हो अनंत, जिसको आप क्या कह सकते हो बच्चों, अनंत कह सकते हो। दो परिमेय संख्याओं के बीच में अनगिनत परिमेय संख्याएं होती हैं या अनंत परिमेय संख्याएं होती हैं। ठीक है, अब वो निकाली कैसे जाती हैं? अब सवाल ये उठता है कि भाई ठीक है, हमने ये तो समझ लिया कि इसमें होती कितनी है संख्या, पर ये निकालेंगे कैसे? तो इसके बच्चों दो तीन तरीके हैं। पहला तरीका है, जो पहला तरीका है वो है बच्चों हर को समान बनाकर। हर को क्या करके? हर को समान बनाकर। आप क्या कर दो, हर को समान बना लो तो आपकी, आप परिमेय संख्याएं बता सकते हो। दूसरा तरीका जो है बच्चों वो है माध्य लेकर। दूसरा तरीका क्या है बच्चों? माध्य लेकर उन दोनों परिमेय संख्याओं का, वो ए बटे बी जो है और ये सी बटे डी जो है, इन दोनों का माध्य ले लो। माध्य का मतलब क्या होता है बेटा? देखो, माध्य का मतलब ये होता है कि जो हमारी दोनों की दोनों परिमेय संख्याएं ए बटे बी और सी बटे डी, यही दोनों तो थी, तो क्या करो, इन दोनों को जोड़ दो। पहला काम क्या है, दोनों परिमेय संख्याओं को जोड़ दो और फिर क्या कर दो, फिर कर दो इनका आधा, यानी इसको दो से भाग दे दो। ये है माध्य विधि। ये क्या है बच्चों? माध्य विधि। एक परिमेय संख्या और दूसरी परिमेय संख्या दोनों को पहले क्या करो, जोड़ो और फिर उसका कर दो आधा। तो इसको हम कहेंगे माध्य लेकर। कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, कुछ क्वेश्चंस करते हैं बच्चों, तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा, क्योंकि जब तक सवाल नहीं करेंगे तब तक पिक्चर क्लियर नहीं होगी। चलिए तो पहला सवाल देखते हैं कि क्या है हमारे पास दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालने का तरीका। अब जैसे क्या कहा जा रहा है, दो और तीन के बीच में पांच परिमेय संख्याएं ज्ञात कीजिए। बेटा जब आपसे एक से ज्यादा परिमेय संख्याएं पूछी जाएंगी तब आप कौन सा तरीका लगाएंगे, मैं पहले ही बता दे रहा हूं। जब आपसे बहुत सारी परिमेय संख्याएं पूछी जाएंगी एक से ज्यादा, तब आप तरीका लगाएंगे हर को समान बनाने वाला। जैसे यहां पर पांच परिमेय संख्याएं पूछी गई हैं तो आप कौन सा तरीका लगाएंगे, हर को समान बनाने वाला। अब हर को समान बनाने वाला कौन सा तरीका है, देखो एक संख्या है आपकी दो और एक संख्या है आपकी तीन। अब आप कहोगे कि भैया दो और तीन का हर क्या है यहाँ पे, दो को आप क्या लिख सकते हो, दो को आप लिख सकते हो दो बटा एक, और तीन को आप क्या लिख सकते हो, तीन को आप लिख सकते हो तीन बटा एक। तो आप तो ये कहोगे ना कि सर इनका तो हर पहले से ही बराबर है।
यहाँ पे एक है, वहाँ पे भी एक है। मैं कहूँगा हाँ बिल्कुल सही बात है। लेकिन क्या इन दोनों के बीच में कोई पूर्ण संख्या है? दो और तीन के बीच में क्या कोई पूर्ण संख्या आती है? कोई पूर्ण संख्या नहीं आती। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा? अब हमें यहाँ पर यह देखना पड़ेगा कितनी संख्याएँ पूछी जा रही हैं। पाँच परिमेय संख्याएँ पूछी जा रही हैं। तो बच्चों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ तीसरा तरीका। हर को समान बनाना तो ठीक है, अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ तीसरा तरीका। वो तीसरी विधि क्या है? जब आपसे बच्चों दो परिमेय संख्याओं के बीच में n परिमेय संख्याएँ निकालने के लिए कहा जाएगा तो आप क्या करेंगे? उस n में जोड़ेंगे एक। उस n में क्या जोड़ेंगे? एक जोड़ेंगे। ठीक है? जैसे आपकी परिमेय संख्या थी a बटा बी और दूसरी परिमेय संख्या क्या थी? C बटा डी। यही दोनों तो थी परिमेय संख्याएँ। तो आपने क्या किया? आपसे पूछा कि n परिमेय संख्या बताओ। आपने n में जोड़ दिया एक, आपने n में एक जोड़ा और अब आप क्या करोगे? <coughs> सॉरी, इन दोनों परिमेय संख्याओं में n प्लस एक से ऊपर भी गुणा करोगे, n प्लस एक से नीचे भी गुणा करोगे। ऐसे ही यहाँ पर भी जो ये c बटा d है, इसमें भी n प्लस एक से गुणा कर दोगे और नीचे भी n प्लस एक से गुणा कर दोगे। आई बात समझ में? अब बताओ क्या होगा। देखो, अब देखो जरा इससे होगा क्या, जरा ध्यान से देखना बेटा। अब मैं यहाँ पर क्या करने जा रहा हूँ, मुझसे कितनी परिमेय संख्याएँ पूछी गई हैं? पाँच। तो इसका मतलब n का मान कितना है बच्चों बताओ? पाँच है, यानी कि n बराबर है पाँच। तो मैं क्या करूँगा, n में एक जोड़ूँगा, n प्लस एक निकालूँगा, तो वो कितना आएगा? पाँच प्लस एक, पाँच और एक कितना होगा? छह। तो अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं छह से गुणा करने वाला हूँ इन दोनों में। देखो मेरी संख्या क्या है, दो बटा एक, तो दो बटे एक में मैंने छह से ऊपर भी गुणा कर दी, छह से नीचे भी गुणा कर दी, कोई दिक्कत नहीं है। और दूसरी मेरी संख्या क्या थी, तीन बटा एक, तो इसमें मैंने क्या किया, छह से ऊपर भी गुणा कर दी, छह से नीचे भी गुणा कर दी। अब बताओ जरा कितना आएगा। देखो दो छिक्का बारह और छह एकम छह, यहाँ पे कितना आएगा बेटा, तीन छिंग अट्ठारह और छह एकम छह। अब देखो बेटा, अभी भी दोनों संख्याओं का हर वही है, अभी भी दोनों का हर समान है। आप देख लो, इसका भी हर छह है और इसका भी हर छह है, लेकिन जो ऊपर वाली संख्याएँ हैं वो अब थोड़ी दूर दूर हो गई। पहले बहुत पास थी, एक दो था और एक तीन था। अब देखो ऊपर वाली संख्याएँ थोड़ी दूर दूर हो गई, एक बारह और एक अट्ठारह। बारह और अट्ठारह के बीच में कौन कौन सी संख्याएँ आती हैं बताना जरा। बेटा बारह के बाद आता है तेरह, फिर आता है चौदह, फिर आता है पंद्रह, फिर आता है सोलह और फिर आता है सत्रह।
आती है ना? बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, है ना? क्योंकि ये सभी संख्याएँ और आपकी संख्या के बटे में छह लगा हुआ है, इन सब के बटे में भी छह लगा दो। इन सब के बटे में क्या कर दो? छह लगा दो। लो, सबके बटे में मैंने लगा दिया छह। और ये कितनी संख्याएँ हैं बताना जरा? एक, दो, तीन, चार, पाँच। पाँच संख्याएँ हैं, बस आपका काम हो गया। पाँच संख्याएँ तो पूछी थी, पाँच संख्याएँ बता दी आपने। ये सारी जो संख्याएँ हैं, ये सारी संख्याएँ बच्चों उसके बीच में है। किसके किसके? बारह बटे छह। बारह बटे छह क्या है? बारह बटे छह बेटा दो ही तो है, छह कम छह, छह दूनी बारह। और छह बटे अठारह क्या है? छह बटे अठारह बेटा तीन ही तो है। बताओ, जो छह बटे अठारह है वो क्या है? बताओ, छह बटे अठारह तीन ही तो है, छह कम छह, छह तिया अठारह। तो दो और तीन के बीच में देखो पाँच परिमेय संख्याएँ हमने बता दी। आया समझ में ये वाला तरीका? सबको ये वाला तरीका समझ में आया? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद बच्चों आ, हम बात कर रहे हैं दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्याएँ निकालने की। अब जैसे यहाँ पर क्या है, दो बटे पांच है और तीन बटे पांच है, के बीच की पाँच परिमेय संख्याएँ बताइए, तो कैसे बताओगे? बताओ बच्चों। अब आप कहोगे कि सर यहाँ पे भी हर पहले से ही बराबर है, दो बटे पांच है और तीन बटे पांच है, यही तो है। तो इसके बीच में आपको अगर पाँच परिमेय संख्याएँ बतानी है तो आप कैसे बताओगे? क्या कौन सा तरीका लगाओगे? बेटा वही वाला, देखो पाँच बतानी है ना, तो क्या करो, n बराबर कितना हुआ पाँच, आपने क्या किया n में जोड़ा एक, तो n में एक जोड़ोगे तो कितना आएगा पाँच प्लस एक, पाँच और एक हो गया छह। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, आपको क्या करना है, दो बटे पांच में छह से ऊपर भी गुणा, छह से नीचे भी गुणा। फिर यहाँ पे क्या किया, तीन बटे पांच में छह से ऊपर भी गुणा, छह से नीचे भी गुणा। तो ये कितना कितना आएगा बच्चों बताना, ये कितना कितना आ जाएगा। देखो दो छिक्का बारह और पांच छंग तीस, और यहाँ से कितना आएगा तीन छिंग अट्ठारह और छह पंजे तीस। तो देखो अभी भी आपका हर क्या है, समान है। देख लो यहाँ पे भी तीस है और यहाँ पे भी तीस है, दोनों का हर समान है। हालाँकि हर पहले भी समान था, यहाँ पे पाँच था, यहाँ पे भी पाँच था, लेकिन बच्चों दोनों के बीच में ऊपर संख्याएँ नहीं थी। यहाँ दो था और यहाँ तीन था, दो और तीन के बीच में तो कोई भी पूर्ण संख्या नहीं होती, लेकिन बारह और अट्ठारह के बीच में तो होती है। बारह और अठारह के बीच में कौन कौन होता है? तेरह भी आता है, चौदह भी आता है, पंद्रह भी आता है, सोलह भी आता है और सत्रह भी आता है।
है ना? और इन सब के बटे में आप क्या लगा देंगे? तीस। इन सब के बटे में क्या लगा दो? तीस। तेरह बटे तीस, चौदह बटे तीस, पंद्रह बटे तीस, सोलह बटे तीस, सत्रह बटे तीस। ये देखो, पाँच परिमेय संख्याएँ हमने बता दी। हमने क्या किया बेटा? हमने पाँच परिमेय संख्याएँ बता दी इन दोनों के बीच में। ठीक है? आसान है ना? बताओ। अगर बच्चों आप क्लास में ध्यान से पढ़ोगे तो आपको सारी चीज़ें समझ में आएँगी। ठीक है? और मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं आसान से आसान तरीके से आपको सारी चीज़ें समझाऊं। तो यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है किसी को? चलिए। और बच्चों, आज के लिए बस हम लोग इतना ही रखते हैं। एक बार मैं आपको वो भी तरीका बता देता हूँ। ये तो देखो पाँच परिमेय संख्याएँ बतानी थी तो इसलिए हमने ये वाला तरीका करा। एक बार मैं आपको वो वाला तरीका भी बता देता हूँ, माध्य वाला जो तरीका है, वो बेटा आप कब लगाएँगे? जैसे आपसे कहा जाता है कि दो बटे तीन और चार बटे पाँच, इन दोनों के बीच में एक परिमेय संख्याएँ बताओ, केवल एक। इन दोनों के बीच में कि, कितनी परिमेय संख्या बतानी है? इन दोनों के बीच में केवल एक परिमेय संख्या बतानी है। तब आप लगाओगे बच्चों माध्य लेने वाला तरीका। तो वो कैसे लोगे? देखो दो बटा तीन है और चार बटे पाँच है। माध्य में क्या करते हैं? दोनों को पहले जोड़ते हैं और फिर दोनों का क्या कर देते हैं? आधा कर देते हैं। फिर क्या कर देते हैं? दोनों का आधा। तो जोड़ना जरा बताओ कितना आएगा ऊपर। देखो नीचे तो बटे में तो दो है, वो तो ठीक है। ऊपर देखो जोड़ के बताओ कितना आएगा। ये तीन है, ये पाँच है। एलसीएम लेना पड़ेगा। तीन और पाँच का एलसीएम क्या आएगा? तीन और पाँच की गुणा कर दो। तीन गुणा पाँच। और क्या होगा? इस पाँच की दो में गुणा हो जाएगी। तो दो गुणा पाँच। और इस तीन की गुणा हो जाएगी चार में। तो तीन गुणा चार। और बीच में क्या है? प्लस। तो ये कितना आएगा बेटा यहाँ से? देखो बटे में तो दो है ही है। दो पंजे कितना हो गया? दस। और तीन चौक कितना हो गया? बारह प्लस। और तीन पंजे कितना हो गया? पंद्रह। अब क्या होगा बेटा? अब ये जो पंद्रह है, ये इसके साथ नीचे बैठ जाएगा दो के साथ। तो इसके साथ नीचे बैठेगा कितना हो जाएगा? दस और बारह, बाईस। बाईस बटे में कितना आ जाएगा? पंद्रह गुणा दो। जब उसके साथ नीचे बैठेगा तो गुणा हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा? देखो, दो एकम दो, है ना? दो एकम दो, और ये कितना आएगा? दो एकम दो दो एकम दो, यानी ग्यारह बटे में पंद्रह। कितनी आ गई आपके पास संख्या? ग्यारह बटे पंद्रह। ये वाला तरीका आप केवल तभी लगाएँगे जब आपसे केवल एक परिमेय संख्या पूछी जाएगी। क्योंकि अगर आप ये वाला तरीका तब लगाने बैठ गए जब आपसे पाँच या छह परिमेय संख्याएँ पूछी जाएँगी तो सारा कूड़ा हो जाएगा। मतलब ये कि टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा बच्चों एक एक परिमेय संख्या निकालने में, ठीक है? तो ये वाला तरीका आपको तभी लगाना है जब आपसे केवल एक परिमेय संख्या पूछी जाए, ठीक है? उस टाइम पर यह तरीका आसान रहता है। और जब बहुत सारी पूछी जाएँगी, तीन, चार, पाँच, छह या दस, तब आप हर को समान बनाने वाला तरीका लगाएँगे। क्लियर? चलिए तो बच्चों, अब हम करते हैं क्विज। तैयार हो जाइए क्विज के लिए। क्विज का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आएगा और सारे बच्चों को आंसर करना एक एक बच्चे को, ठीक है? तो ये रहा बेटा सवाल, बताओ क्या होगा इसका जवाब। निम्न में से एक तथा दो के बीच में कौन सी परिमेय संख्या है? इनमें से एक और दो के बीच में कौन सी परिमेय संख्या है? अब देखो, आपसे केवल एक परिमेय संख्या पूछी जा रही है, केवल एक, तो क्या करना चाहिए? एक और दो के बीच में। चलिए आगे बढ़े बच्चों, अगला सवाल देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, दो परिमेय संख्याओं के बीच में अधिकतम कितनी परिमेय संख्याएँ हो सकती हैं? बताओ बच्चों, दो परिमेय संख्याओं के बीच में अधिकतम कितनी परिमेय संख्याएँ हो सकती हैं? चलिए डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। पहला सवाल क्या था? फर्स्ट क्वेश्चन था कि निम्न में से कौन सी संख्या एक और दो के बीच में है। अब देखो बेटा, एक और दो के बीच की बात चल रही है। अगर यहाँ पर आप देखो, भाग करके देखो, अगर आप तीन से आठ को, तीन से अगर आप आठ को भाग करके देखोगे तो कितना आएगा? आपके पास है एक और दो, इसके बीच में बतानी है आपको, है ना? तो तीन से जरा आठ को भाग देना, तीन दूनी छह, बचा दो, फिर दशमलव लगा, जीरो हो गई, तीन छिंग अठारह, है ना? तो ये तो कितना आ रहा है, टू पॉइंट सिक्स आ रहा है, मतलब ये तो दो से भी आगे बढ़ गई, तो ये तो नहीं हो सकती। फिर क्या है, तीन, सात बटे तीन, तो अगर मैं तीन से सात को भाग दूँगा तो कितना आएगा? देखो तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, है ना, तीन दूनी छह, बचा एक, फिर दशमलव जीरो, तीन तिया नौ, तो बेटा ये देखो कितना आ रहा है, दो दशमलव तीन, ये भी क्या बढ़ गई, आगे बढ़ गई, ये तो दो से भी आगे चली गई, तो ये भी नहीं होगी। अब क्या रह गई, चार बटे तीन, तो चार बटे तीन देखते हैं कि क्या दो और तीन के बीच में है।
एक और दो के बीच में है कि नहीं? तो देखो, इसमें हमने तीन से भाग दिया, तीन एकम तीन, बचा कितना? एक। यहाँ लग गया दशमलव ज़ीरो, तिया नौ, है ना? तो इसका मतलब ये आ रहा है एक दशमलव तीन, ये कितना आ रहा है? एक दशमलव तीन, जो कि एक और दो के बीच में है। और दो बटे तीन का मतलब क्या है बच्चे? दो बटे तीन का मतलब है कि तीन से हमने दो को भाग दिया तो दशमलव लगाना पड़ेगा तभी तो भाग जाएगा। तो ये क्या आएगा? छ अठारह, है ना? तो यहाँ से फिर दो बचेगा। तो ये तो ज़ीरो दशमलव छह आया। ज़ीरो दशमलव छह का मतलब एक से भी पहले। तो बीच में तो क्या आ रही है? ये वाली संख्या आ रही है ना? यानी कि आपका चार बटे तीन सही विकल्प है। चार बटे तीन जो है वो आपका बिल्कुल सही विकल्प है। क्वेश्चन नंबर टू था कि दो परिमेय संख्याओं के बीच में बच्चों अनगिनत या कह सकते हो अनंत परिमेय संख्याएँ हो सकती हैं। ठीक है? समझ में आया सबको? चलिए तो आज के लिए प्यारे बच्चों बस इतना ही रखते हैं, बाकी हम लोग पढ़ेंगे अगली क्लास में। तो बेटा आज हमने क्या क्या सीखा? आज हमने सीखा एक तो संख्या पद्धति और दो परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्याएँ ज्ञात करना। और बेटा जी आज का जो होमवर्क है, जो गृह कार्य, वो मैंने आपको ऐप पर दिया है, जाकर आप होमवर्क वाले सेक्शन में कर सकते हैं अपना आज का होमवर्क। और बच्चों अगली क्लास में हम लोग सीखेंगे अपरिमेय संख्याएँ क्या होती हैं, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए सभी बच्चों का बहुत बहुत धन्यवाद।